हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं इंडिया के number one study channel wifistudy पर, पार्ट ऑफ Unacademy. जैसा कि आप सभी को पता है, डेली साढ़े बारह बजे आपके लिए एक शानदार क्लास आती है, crack the math इसका नाम है। ग्रुप डी के लिए स्पेशली ये क्लास चल रही है और आप सभी विद्यार्थियों का हमेशा की तरह स्वागत मैं करता हूं। चलिए, तो आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत करता हूं। सभी विद्यार्थी फटाफट से टाइम पर जुड़ जाएं। Okay, so let's begin the topic. अब चलिए शुरुआत करते हैं। लेक्चर नंबर 139 हम ले रहे हैं आज। मेरा नया फाउंडेशन बैच आ रहा है 25 तारीख से, ज्वाइन करिए उस सेशन को। साथ के साथ Unacademy लर्नर ऐप पर जाइए, एसएससी एग्जाम्स में गेट सब्सक्रिप्शन पर जाइए, सभी कोर्स आपको मिल जाएंगे सभी टीचर्स के। 24 मंथ्स का आप कोर्स लीजिए और Sahil 10 as a referral code लगा दीजिए। जैसे ही साहिल 10 लगाकर अप्लाई कर दोगे, डिस्काउंट आपको मिल जाने वाला है। Unacademy लर्नर ऐप पर जाते ही अपने पॉइंट्स को रिडीम कर लेना, जिससे कि एक्स्ट्रा बेनिफिट्स भी आपको मिल जाएं। साहिल 10 लगाकर ना केवल आप एसएससी, इसके अलावा अन्य किसी भी कैटेगरी में सब्सक्रिप्शन लेते हो तो भी आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिलने वाला है। चलिएगा, शाम को साढ़े छह बजे टेस्ट कौन कौन देने के लिए तैयार है? अब देना पड़ता है भाई ये टेस्ट, जो कि मैं सुबह ग्यारह बजे पढ़ाता हूं ना, उसी का टेस्ट लेता हूं। सुबह ग्यारह बजे में रेरा रेशियो प्रपोर्शन चल रहा है, उसी का टेस्ट शाम को साढ़े छह बजे Unacademy पर होगा। लिंक नीचे मिल जाएगी और टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी। ठीक है my dear, साढ़े छह बजे मेरे साथ आपको जुड़ना है टारगेट the math में, और 11 एम वाली क्लास से जो भी पढ़ा है उस पर हम टेस्ट लेने वाले हैं। और रात को आठ बजे एक मॉक टेस्ट होता है। ये मॉक टेस्ट आपकी परीक्षा को प्रश्नों में बहुत ज्यादा भूमिका निभाने वाला है, तो इस मॉक टेस्ट को भी आप जरूर दें, ठीक है। और डेली होता है रात को आठ बजे। Unacademy पर मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लें और मेरी सारी क्लासेस आप देख सकते हैं, फ्री वाली भी और पेड वाली भी। Unacademy पर आप देख सकते हैं कि आज सुबह मैंने ग्यारह बजे रेशियो प्रपोर्शन का पार्ट टू पढ़ाया, जाके देखिए, नहीं देखा है तो, है ना। चलिए आइए भैया, फिफ्टी फाइव, मैं आपकी बातें सुन रहा हूं, आप बौखलाइए नहीं। जो भी अगर कोई भी इशू हो तो मेरे से आप कहिए, है ना भाई। हाँ, कोई नहीं सुनता है आपका, मुझे पता है, सब पता नहीं क्या समझते हैं, आए दिन ब्लॉक ब्लॉक ब्लॉक, जिंदगी प्रेशर में आ गई है। मैं सुन रहा हूं तुम्हारी, बोलो क्या कहना चाहते हो तुम। अभी प्रश्न पे ध्यान दो। एक आदमी अपनी दो महीने की कमाई को तीन महीने में खर्च करता है तो साल में पंद्रह सौ रुपये बचाता है, तो बताओ उसकी उसकी मासिक आय कितनी होगी? अरे क्या क्वेश्चन है यार। हाँ सर, सीईटी क्या है? कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट। जिस तरह से यूपी में पीईटी आया है ना, उसी तरह से सेंट्रल में सीईटी आएगा, समझ रहे हो? और तब आएगा तो सब हिल जाएगा, क्योंकि मामला बहुत बहुत बढ़िया होने वाला है। ठीक है, चलिए आइए, तो बोला जा रहा है सर एक आदमी अपनी दो महीने की कमाई को तीन महीने में खर्च करता है। मान लीजिए तीन महीने में वो खर्च कर रहा है और साल भर में वह इतने रुपए बचा लेता है, ठीक है। माना व्यक्ति की दो महीने की कमाई छह एक्स है, दो मंथ की इनकम छह एक्स है, मान लो उसकी क्या है सर, दो महीने की इनकम कितनी है, छह एक्स है, मान ली, कुछ भी मान सकते हो। दो महीने की कमाई तीन महीने में खर्च करता है, तो मैं क्या कह सकता हूं, तो एक महीने की कितनी है, एक मंथ की इनकम बोले सर तीन एक्स हो जाएगी। दो महीने की इनकम छह एक्स है तो एक महीने की इनकम तीन एक्स हो गई, हो गई सर। अब मैं पूछना चाहता हूं बारह महीने की इनकम कितनी हो जाएगी, छत्तीस एक्स। अब मैं पूछना चाहता हूं खर्चा क्या है, तो तीन महीने का खर्चा कितना है, तीन मंथ का खर्चा, अब खर्चे पे बात कर रहा हूं, दो महीने की इनकम के बराबर है छह एक्स, तीन महीने का खर्चा छह एक्स है सर, तो बारह महीने का कितना हो जाएगा, चार का गुणा कर दो, चौबीस एक्स। तो बारह महीने का खर्चा कितना है, चौबीस एक्स, तो इनकम कितनी है बारह महीने की, छत्तीस एक्स, तो बचत कितनी है, बारह एक्स, और बारह एक्स बचत किसके बराबर है, पंद्रह सौ रुपए के। तो एक्स बराबर कितना हो गया, बारह एकम बारह बचे तीन, बारह दूनी चौबीस और बारह पंजे साठ, ठीक है। तो x बराबर कितना आ गया, एक सौ पच्चीस आ गया। तो बोला गया है सर उसकी मासिक आय कितनी होगी, तो मासिक आय कितनी है, तीन सौ पचहत्तर। क्वेश्चन कैसा लगा जल्दी से बताओ, और मजा आया हो तो ये बताओ मेरे को, ऑप्शन नंबर डी। क्वेश्चन कैसा लगा दोस्त जल्दी से बताओ, बड़ा प्यारा है। चलिए, कल सीएचएसएल का पूरा पेपर अपनी क्लास से आया था। हाँ डियर, ये सुनने में आया है, ठीक है। नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन करिए आप कि व्यंजक जिसे x प्लस वन द्वारा विभाजित किया जाने पर भागफल ये आ रहा है और शेषफल ये आ रहा है, तो किसके बराबर है। तो वह व्यंजक अगर आपको निकालना है, एक्सप्रेशन बराबर इससे डिवाइड करने पर भागफल ये आया शेषफल कितना है, तीन है। तो क्या करना है, सब सॉल्व कर लो। तो x का गुणा करूंगा तो x क्यूब माइनस का x स्क्वायर प्लस का x प्लस का x स्क्वायर माइनस का x प्लस का वन प्लस का तीन। कट रहा है क्या कुछ? कट गया, ये कट गया। तो सर आंसर कितना आ गया, एक्स क्यूब प्लस का चार। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होगा। क्या होगा डियर? ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर होने वाला है। तो ये काफी प्यारा प्रश्न था और आपको मैंने ये हमेशा से सिखाया है कि जब आप भाग देने वाले और भागफल का गुणा करके शेषफल को जोड़ देते हो तो आपका भाजक बन जाता है या भाज्य बन जाता है। नेक्स्ट, इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। 438 संतरों का मूल्य इतने रुपए है, तो आठ दर्जन संतरों का मूल्य कितने रुपए होगा, बताइए सर। तो 438 संतरों का मूल्य है इतने रुपए है, 438 ऑरेंजेस तेरह अड़सठ पॉइंट पचहत्तर रुपए की है, तो आठ दर्जन, आठ दर्जन के लिए बारह अट्ठे छियानवे चाहिए। तो मैं देखता हूं यार ये कितनी बार जा रहा है, कटेगा तो सही, कहीं ना कहीं से तो कुछ ना कुछ कटिंग होने ही वाली है, ये भी आपको दिख रहा होगा। अच्छा क्वेश्चन है सारा। तो सर क्या करें आप? तो मैंने कहा यार देखो एक संतरे का निकालोगे तो वो निकाल लो तेरह सौ अड़सठ पॉइंट पचहत्तर बटे चार सौ अड़तीस और आठ दर्जन यानी कि नाइन्टी सिक्स का गुणा कर दो। सही बात है ना भाई, नाइन्टी सिक्स का गुणा कर दो। ठीक है सर, अब हिसाब किताब बैठाना पड़ेगा। दो से काटता हूं अड़तालीस बार, दो दूनी चार, दो एकम दो, दो नाम अठारह, नौ और एक दस और दो बारह, तीन से कट रहा है क्या? तीन से कट रहा है, तीन सात इक्कीस, तीन तिया नौ, तीन से कट गया सोलह बार। कितनी बार कट गया? सोलह बार कट गया तीन से। ठीक है, अब बाकी बाकी सेवेंटी थ्री से जाएगा ही जाएगा और कटेगा भी सही। तो सेवेंटी थ्री से जब इसको काटोगे तो एक बार देखना कितना निकल कर आ रहा है, तेरह सौ अड़सठ पॉइंट पिचहत्तर अपॉन सेवेंटी थ्री, पूरा जा रहा है भाई अट्ठारह पॉइंट पिचहत्तर बार। अठारह पॉइंट पिचहत्तर को अब गुणा करोगे तो अठारह पॉइंट पिचहत्तर होता है अठारह इंटू तीन बटे चार इंटू सोलह, तो ये हो गया सर पिचहत्तर बटे चार इंटू सोलह, यानी कि पिचहत्तर इंटू चार, तीन सौ आंसर आ गया भाई, तीन सौ। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर होगा, थ्री हंड्रेड। नेक्स्ट, ठीक है, इस क्वेश्चन को देखिएगा। अंतिमा क्या करती है? अंतिमा करती है एक केक, केक को दो भागों में काटती है। अंतिमा एक केक को दो आधे भागों में काटती है तथा उसमें से आधे भाग को समान आकार के छोटे टुकड़ों में बांटती है और प्रत्येक छोटे टुकड़े के आकार का वजन 20 ग्राम है। यदि उसके पास केक के कुल मिलाकर सात टुकड़े हों तो मूल केक का वजन कितना था? तो ये क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा है डियर। मैंने हमेशा से आपसे कहा है कि जब आप बेहतर पढ़ रहे हो तो आप बेहतर ही पढ़ोगे हमेशा, ये बात हमेशा जिंदगी में याद रखना। चलिए, तो ये क्वेश्चन, हाँ ये क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा होने वाला है आप लोगों के लिए, हमेशा होने वाला है, ये बात हमेशा आप दिमाग में रखें, जहन में रखें। तो चलिए, तो मैं हमेशा से इस क्वेश्चन पे ध्यान दे रहा हूं आपके लिए कि अंतिमा ने क्या किया, एक केक के दो टुकड़े कर दिए। अंतिमा अंतिमा ने एक केक के दो आधे भागों में बांट काटती है, यानी कि एक केक था जिसे दो आधे भागों में उसने बांट दिया। अब उसमें से आधे भाग को समान आकार के छोटे छोटे टुकड़ों में काटती है, समान आकार के छोटे टुकड़ों में काटती है, यानी कि एक बटे दो भाग में से उसने क्या किए हैं, छोटे टुकड़ों के आकार 20 ग्राम है और आ, उसके पास केक के कुल मिलाकर सात टुकड़े हैं। सात टुकड़े, इसका मतलब इसको कितने भागों में बांट दिया, छह भागों में बांटा है भाई, इसको छह भागों में बांटा है, यानी कि एक बटे बारह, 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 अभी तो ये छह बटे बारह होगा भाई। छह टुकड़े कर दिए और सातवां टुकड़ा ये रहा, तो उसके पास अब केक के सात टुकड़े हैं और प्रत्येक छोटे टुकड़े का आकार 20 ग्राम है बस। तो एक बटे बारह बराबर बीस ग्राम है, तो पूरा का पूरा केक 240 ग्राम का होगा। आई बात समझ में? अरे मजा आ गया क्या क्वेश्चन करके? हाँ या ना में जवाब देने के कुछ नहीं लगता भाई, हाँ या ना में जवाब दो। और ऐसे बेहतरीन प्रश्नों को सीखने के लिए आप आते हो यहाँ पर, और होमवर्क में जब दिए जाते हैं तो आप भी ये सोचते हो कि सर बेहतर चीजें सीख रहे हैं हम, है ना दोस्त? चलिए आइए नेक्स्ट करिए। पहला प्रश्न आज की क्लास का जिसका जवाब आपको देना है, ये लीजिएगा। <clears throat> तो कैसे करोगे भाई? एक से सौ तक, एक से सौ तक के बीच, एक से सौ के बीच कितनी संख्याएं हैं जो आठ से विभाजित होती हैं तथा उनमें से एक अंक आठ भी होना चाहिए। बोले सर आठ से विभाजित हो और एक अंक आठ भी होना चाहिए, तो मैंने पहले देखा कि सौ में जब आठ का भाग देंगे तो बारह संख्याएं होती हैं भाई जो आठ से डिविजिबल हैं। बारह ही हैं, देख लो चाहे आप कैसे। पहली संख्या आठ, दूसरी संख्या सोलह, तीसरी संख्या बत्तीस है ना, या चौबीस, ठीक है। उसके बाद अपने पास हो जाएगा कितना, आठ चौके बत्तीस, आठ पंजे चालीस, आठ छिंग अड़तालीस, आठू सातू छप्पन, आठ नाम बहत्तर, आठू आठू चौसठ, ठीक है, छप्पन, चौसठ, बहत्तर, अस्सी, अट्ठासी, नाइन्टी सिक्स। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह। अब ऐसी कितनी है जिनमें एक अंक आठ भी है? एक दो तीन चार, ऐसी संख्याएं हैं हमारे पास चार। तो ऐसी संख्याएं कितनी है भाई? ऐसी संख्या चार हैं जिनमें एक अंक आठ भी मौजूद है। ये आपके सामने स्थिति ये रही। क्लियर है भाई साहब? मजा आ रहा है ना क्वेश्चन करने में? यस या नो में जवाब देते जाओ भाई, और ऐसे ही प्यारे प्यारे प्रश्न पेपर में आपको आने देखने को मिलने वाले हैं। अब इस क्वेश्चन का भी जवाब बनता है। तो कहानी बिल्कुल स्पष्ट है भाई साहब, कैसे करोगे देखिएगा जरा। सर ए बराबर बी बराबर सी बराबर के मानने वाले, तो हम यहाँ कह सकते हैं कि ए बराबर हो गया फोर के, बी बराबर हो गया फाइव के और सी बराबर हो गया सिक्स के। यही तो हम कहते हैं। तीनों को जोड़ेंगे तो ये हो गया सर नौ और छह पंद्रह के, और सी बटे दो कितना हो गया तीन के, तो आंसर कितना आ गया पांच। तो option number C will be your right answer. ठीक है भाई साहब, मजा आया? चलिए सर, ऐसे ही आता रहना चाहिए बस। अगला क्वेश्चन करेंगे, करके बताइए।
तो कैसे हो रहा है भाई? बहुत ही आसान है सर। चौसठ का तीन बटे चार यानी कि सोलह या अड़तालीस हो गया, और अड़तालीस का दो बटे तीन यानी कि अड़तालीस का एक बटे तीन ही तो बचेगा, यानी कि आंसर आ जाएगा सोलह। क्योंकि जब अड़तालीस में से ही आप अड़तालीस का दो बटे तीन घटाओगे तो आप डायरेक्टली ये सोच पा रहे हो क्या कि यार अड़तालीस का एक बटे तीन ही तो बचने वाला है, सोलह आंसर आ गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, आराम से जवाब देना, बढ़िया प्रश्न है सारे के सारे। तो कैसे करोगे भाई? <clears throat> अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। सर ये हो गया सर पचास हजार, क्योंकि चार जीरो आ गई, प्लस छह हजार, छप्पन हजार, चालीस माइनस पॉइंट जीरो थ्री। अब यानी कि सर पता लग गया कि नाइन्टी सेवन वाला उत्तर होगा, क्योंकि जब माइनस हो रहा है तो ये तो हो नहीं सकते भाई, इन दोनों में से आंसर है। तो छप्पन हजार में से देखो छप्पन हजार कहाँ है, ये रहा, डी आंसर होगा। तो ये सॉल्व नहीं करना था, सिर्फ ऐसे ही दिखाने का है, वही ये हाथी के दांत हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट करेंगे डियर। तो आराम से किया जा सकता है ये भी। सर कैसे करेंगे? तुरंत क्लिक करना चाहिए। साइन और कॉसेक कट गया, टेन और कॉट कट गया, वन अपॉन वन वन हो गया। अब इसमें कौन सा तुम इंतजार करोगे क्या कि कोई आएगा बताएगा, तुरंत रिएक्ट करना है। अगला क्वेश्चन करो। बहुत बढ़िया भाई, सबके आंसर आ रहे हैं। राहुल दो नहीं आएगा यार, एक आएगा। बोले सर कैसे करेंगे? मैंने कहा देखो यार ये वॉल्यूम दे दिया आपको सिक्स थ्री थ्री सिक्स, ये आपका वॉल्यूम दे दिया। आपसे बोला गया है कि सर रेडियस बताइए, तो पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर स्क्वायर, एच की वैल्यू चौदह। सात से मैंने काटा इसको दो बार, ग्यारह से मैंने काटा इसको दो बार, ग्यारह पंजे पचपन, पचपन और आठ, ग्यारह सात सतहत्तर, छः ग्यारह चिंग छियासठ। हमने काट दिया इसको, सॉरी हमने काटा इसको चार से, चार एकम चार बचा एक, चार चौके सोलह, चार चौके सोलह, तो आर बराबर आ गया बारह। तो रेडियस ही तो निकालनी है, तो बारह आंसर आ गया sir, B, option number B. Next, Rahul आ, अगले वीक आ जाएगी है ना। चलिए, पांच बटे बारह, तीन बटे आठ, सात बटे छत्तीस और पैंतीस बटे अड़तालीस। बात अगर मैं करना चाहूं तो हमें एलसीएम निकालना है, तो एलसीएम कैसे निकलेगा, तो ऊपर वाली संख्याओं का एलसीएम, नीचे वाली संख्याओं का एचसीएफ। तो एलसीएम क्या होगा सर, पैंतीस हो गया और पांच हो गया, तो पैंतीस दिया एक सौ पांच, और नीचे का एचसीएफ कितना निकल कर आ रहा है, चार तो सब में है और छह सब में है क्या, नहीं है, आठ सब में है क्या, नहीं है, तो चार ही आएगा। तो एक सौ पांच बटे चार आपका सही उत्तर होगा। ठीक है, वेल डन। नेक्स्ट, चलिए, दुकानदार किसी वस्तु की कीमत 40% वृद्धि करता है और फिर 15% की छूट देता है। 40% की वृद्धि करने का मतलब 5 से 7 हो गया और 15% की छूट का मतलब 20 से कितना हो गया, 17 हो गया। तो हम यहां कहेंगे सर 100 से 119 आ रहा है, तो 19% का प्रॉफिट साफ साफ दिख रहा है, डी। नेक्स्ट, आज आपका मॉक टेस्ट रात को होगा भाई, ध्यान रखना, रात को आठ बजे मॉक टेस्ट जरूर देना है और साढ़े छह बजे टेस्ट भी जरूर देना है। ये मैं सब आप लोगों के लिए ही कर रहा हूं। रात को आठ बजे मॉक टेस्ट और साढ़े छह बजे जो टेस्ट होता है ग्यारह बजे वाली क्लास का अनुपात पढ़ाया है उसका टेस्ट होगा। दोनों देने हैं, लिंक यहां भी मिल जाएगी, टेलीग्राम पर भी मिल जाएगी, ठीक है। अब इस प्रश्न का जवाब आपको देना था सर, सात वर्षों में सत्तर परसेंट की वृद्धि हो जाती है, ये तभी हो पाती है जब रेट आपकी दस परसेंट होती है। अब पंद्रह हजार रुपए की राशि तीन साल के लिए उसी ब्याज दर पे चक्रवृद्धि ब्याज बताना है, यानी कि पंद्रह हजार का डायरेक्टली तैंतीस पॉइंट एक परसेंट कर देता हूं, बोलो क्या बोलते हो? तो पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह तिया पैंतालीस और एक छियालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस और चार उनचास, तो आपका राइट आंसर आ गया four nine six five, option number C, तैंतीस पॉइंट एक परसेंट सीधा। अगला प्रश्न उड़ाइएगा, आराम से करके जाइए। चलिए चलिए, एक व्यक्ति चौसठ किलोमीटर धारा की दिशा में अट्ठाईस किलोमीटर धारा की विपरीत दिशा में नाव चलाता है और उसे प्रत्येक प्रत्येक दूरी को तय करने में छह घंटे लगते हैं। यानी कि धारा की दिशा में भी उसको कितना टाइम लग रहा है, चौसठ किलोमीटर को छह घंटे लग रहे हैं, और धारा की विपरीत दिशा में भी उसको कितना टाइम लग रहा है, अट्ठाईस किलोमीटर को छह घंटे लग रहे हैं। आई बात समझ में? दोनों ही स्थिति में उसको क्या लग रहा है, टाइम उतना ही लग रहा है भाई। ठीक है गुरुजी, चलिए तो यहां तक उम्मीद करता हूं आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और ऐसी मुझे आशा है कि आंसर सभी के तीन आ रहे हैं जैसा कि दिख रहा है।
तो अब क्या करें, अब धारा की चाल आपसे पूछी गई है, तो धारा की चाल निकालने का तरीका मैंने आपको बताया, यू निकालना है। तो यू निकालने के लिए इसमें से आपको ये घटाना होता है और घटाने के बाद छत्तीस बटे छह आ रहा है, लेकिन ध्यान रहे कि ये छह आ गया लेकिन छह उत्तर नहीं है, बटे दो भी तो करना है, नियम है ना ये तो। इसमें से इसको घटाकर बटे दो करना है, अब घटाकर तो ये आ रहा है और बटे दो भी तो करोगे तो आंसर तीन हो जाएगा। आई बात समझ में? चलो बहुत अच्छा लगा भाई, तुमने दिमाग लगाया अपना। एक बच्चा कह रहा है सर इंग्लिश रॉन्ग है, a man rowed a boat 64 kilometre up stream and, हाँ बिल्कुल इंग्लिश रॉन्ग है, सही बात, इंग्लिश में दोनों में अप स्ट्रीम दे रखा है तो इसको आप डाउन स्ट्रीम लिख दें बस, ठीक है। चलिए चलिए अगला प्रश्न करिए। चलिए सर क्या बोला जा रहा है सर, देखिए एक आयतकार मैदान का क्षेत्रफल दे रखा है 1800 वर्ग मीटर स्क्वायर, वर्ग मीटर, लंबाई दे रखी है, चौड़ाई और लंबाई का अनुपात निकालना है। तो देखो भाई आपको लंबाई दे रखी है तो आप चौड़ाई निकाल सकते हो, 1800 बटे 50, तो ये हो गया 36। तो चौड़ाई और लंबाई का अनुपात आएगा 36 अनुपात 50, 18 बटे 25। यहाँ ध्यान रखना 18 बटे 25 होगा, 25 बटे 18 देने वालों का गलत है भाई। हाँ जैसे राजकिशोर दे रहा है 25 बटे 18, राजकिशोर क्वेश्चन को इसलिए तो पढ़ना होता है, एग्जामिनर चाहता है कि आप गलती करो। अगला प्रश्न ये देखिए कैसे होगा। चलिए सोनिका क्या करती है, सोनिका सोनिका मेजर्स चार सेंटीमीटर रेखा को 4.3 नापती है, तो उसकी गलती कितनी है, तो पॉइंट तीन की गलती की है और वास्तविकता के रेस्पेक्ट में गलती होती है हमेशा, यानी कि सर ये जो आ रहा है ये तीस बटे चार सात पॉइंट पांच होगा, तो उसकी जो त्रुटि है वो सात पॉइंट पांच परसेंट की त्रुटि है। सोनिका की जो त्रुटि है, हाँ चलिए सात पॉइंट पांच परसेंट की है। नेक्स्ट करिए।
चलिए three sine x plus five cos x बराबर पांच है, तो यहां आपसे बोला गया थ्री कॉस एक्स, ये तो आपको पता है कि अगर ये पता है तो three cos x minus five sine x बराबर क्या हो जाएगा sir, under root a square plus b square minus का सी स्क्वायर, यही होगा, यानी कि सर तीन ही आ रहा है तो, तो तीन का स्क्वायर नौ आंसर होगा। कहानी वही है भाई, आना चाहिए बस, अपने आप आंसर आ जाते हैं, फिर कुछ और नहीं करना है आपको। चलिए नेक्स्ट करिए। चलिए, एक भिन्न के अंश में 20% की वृद्धि और हर में 10% की कमी, तो नया जो भिन्न है वो सोलह बटे इक्कीस हो जाता है, तो मूल भिन्न बता दो, तो मैं एक्स और वाई निकाल लेता हूं। सॉल्व करते हैं, कर दो तो सर काटें, बोले काटो, सही है ना। 20% की वृद्धि छह बटे पांच और 10% की कमी, यानी कि 10% की कमी नौ से दस यहां आएगा, ये हो गया छह बटे पांच और नौ से दस, वृद्धि थोड़ी दस से दस परसेंट की कमी, दस से नौ हो गया ना, तो यहाँ दस से नौ ही आएगा भाई, सही है, बराबर सोलह बटे इक्कीस। देखो भाई क्या हो रहा है, क्या हो क्या रहा है, देखो काटा पीटी देखो भाई। बोले सर देखो दो से कटेगा अपने पास तीन बार, दो से कटेगा आठ बार, एक्स अपॉन वाई बराबर कितना हो गया 400, और ये हो गया सत्ताईस इंटू इक्कीस। कुछ आ रहा है क्या ऐसा? मुझे तो लग नहीं रहा है भाई, कोई ना कोई गड़बड़ तो है, और बिल्कुल नजर भी आ रही होनी चाहिए। सर ये 1.2 हो गया, ये 0.9 हो गया, 0.9 आएगा ना? हाँ यार उल्टा मैंने किया है। हम्म, इसको आप ऐसा लिख दिया करो कि 20% की वृद्धि हो गई तो ये हो जाएगा 120, 1.2, और 10% की कमी हो गई तो ये 0.9 हो जाएगा। ऐसे लिख दो, ज्यादा बेटर लगेगा, कंफ्यूजन नहीं रहेगा इसमें। सोलह बटे इक्कीस, अब पॉइंट से पॉइंट उड़ा दो, तीन तिया नौ, तीन सात इक्कीस, और चार तिया बारह, चार चौके सोलह, और ये तीन से तीन कट गया। अब सही है। तो क्या होता है कि कभी कभार अगर कंफ्यूजन हो ना तो तुरंत आपको तरीका अपना बदल लेना है और चीजों को आपको ऐसे बना देना है। ठीक है भाई साहब, क्लियर है ना कि पॉइंट नाइन कैसे आया, ये चीजें क्या आई, है ना। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने रखता हूं, करके बताओ। डायरेक्टली 120 और पॉइंट नब्बे कर दो। चलो अच्छी बात है, इस प्रश्न को करो। और भाई सेशन को लाइक वाइक करते जाओ, आपसे वो नहीं होता है बस, पता नहीं कहां अटक जा रही है पिक्चर। देखो जरा, कांच के एक वर्गाकार टुकड़े का क्षेत्रफल चार सौ चौरासी है सर, तो उसकी भुजा निकल कर आ जाएगी, क्योंकि जब क्षेत्रफल चार सौ चौरासी है वर्गाकार टुकड़े का तो उसकी भुजा निकल कर आ गई कितनी, बाईस। अब एक मेज के ऊपर रखा हुआ है, लो भाई, यानी कि एक मेज भी है, और उस मेज के ऊपर ऐसे वर्गाकार टुकड़ा आपने क्या कर दिया, रख दिया। ठीक है सर। अब कांच के टुकड़े और मेज के एक किनारे के बीच की चौड़ाई पांच है, यानी कि यहां पांच पांच पर है, बिल्कुल बीचों बीच रखा होगा आपने, तो मेज की लंबाई कितनी है, तो बाईस और पांच और दस, बत्तीस, लंबाई बत्तीस हो गई। क्यों? पांच इधर की तरफ और पांच इधर की तरफ, मामला सेट है। अरे मजा आया नहीं आया बताओ पहले। दस दस हो जाएगी ना, क्योंकि पांच इधर और पांच इधर, लंबाई पूछी है तो बस दस जोड़, मतलब बाईस का तो खुद है ही वो घन, पांच इधर की तरफ और पांच इधर की तरफ जोड़ेगा तो टोटल बत्तीस हो, हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन करिए, मजा आता है ना सेट करने में, यस या नो में जवाब दो और बस चीजें ऐसी आएंगी भाई, कुछ नहीं बदलेगा, बदलेगा तो सिर्फ वो जो पढ़ेगा नहीं।
नेक्स्ट, चार की पावर आठ, ये हो गया चार चौके सोलह है ना, चार सोलह है ना, तो चार की पावर तीन, तो चार की पावर छह, तो चार की पावर दो का स्क्वायर चार की पावर चार बटे दस, तो दो सौ छप्पन, दो सौ छियासठ प्लस दस, दो सौ छियासठ, टू सिक्सटी सिक्स। उम्मीद करता हूं मजा आ गया होगा आपको, हर एक प्रश्न का जवाब आपने सही दिया हो और आज के सारे प्रश्न आपके सही बने हो। इसी तरह से हम पढ़ते भी हैं। अब कल के ये प्रश्न होमवर्क में है कि छिहत्तर में नंबर ऑफ जीरोस कितनी है, अठारहवां, उन्नीसवां, बीसवां, हमेशा की तरह होमवर्क दिया जाता है। सुबह मैंने रेशो प्रपोर्शन पढ़ाया है, उसका टेस्ट लूंगा। भाई देखो, मैं जो काम कर रहा हूं, अगर आप निरंतर कर सकते हो मेरे साथ मेहनत, तो आपको कोई रोकने वाला नहीं है। अगर आप नहीं कर सकते हो तो आपको कोई रोकने वाला नहीं है। अब वहां रोकने में मतलब सिलेक्शन लेने से, अगर आप यहां रोकने की बात करोगे तो सिलेक्शन ना लेने से, तो दोनों ही आपको चीजें करनी है। कहना मानिए, बचे हुए दिन में क्या पता जिंदगी बदल जाए। तो आपसे मैं यही कहूंगा कि लगातार मेरे टेस्ट को देते रहिए। Unacademy पर साढ़े छह बजे सुबह ग्यारह बजे वाली क्लास का टेस्ट होगा, रेशो एंड प्रपोर्शन का, अनुपात और समानुपात का। रैंक आती है, सबको टाइम पर आना है, लेकिन साढ़े छह मतलब साढ़े छह। Sahil Sir का टेस्ट साढ़े छह, साढ़े छह, रात को आठ, रात को आठ। टेस्ट कितने बजे? रात को आठ। मॉक मॉक टेस्ट रात को आठ फिक्स है। लिंक कमेंट सेक्शन में और टेलीग्राम दोनों पर मिल जाएंगी, आपको बस जुड़ना है मेरे साथ में। साथ के साथ आपको मैं बता देना चाहता हूं, मेरा नया कोर्स आ रहा है Unacademy पर, मेरे नए बैच से आप जुड़ सकते हैं, न्यू और ओल्ड सभी कंप्लीट बैच आपको मिलेंगे। मेरे साथ सभी एग्जाम्स को टारगेट करिए, सीईटी की प्रिपरेशन करिए, हर एक चीज को बेहतर बनाइए और अपने साथ जुड़ जाइए। Unacademy लर्नर ऐप पर जाइए, एसएससी एग्जाम पर जाइए, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाकर 24 महीने का कोर्स लेकर साहिल टेन कोड लगाकर जुड़ना है आपको। जुड़ते ही डिस्काउंट मिल जाएगा और Sahil ten as a code लगाकर आपको एक बेहतर तरीके से सब्सक्रिप्शन में डिस्काउंट मिलने वाला है। फीचर भी बहुत सारे हैं, आस्क ए डाउट फीचर, ये वो सब मिलने वाले हैं, ऑफर मिलने वाले हैं। आप यहाँ साहिल टेन कोड लगाकर अपना सब्सक्रिप्शन पक्का कर सकते हैं। चलिए, तो कॉम्बैट भी देते हो तो इनवाइट कोड साहिल टेन लगाओ, हर संडे बारह बजे होता है दोपहर में। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, साथ के साथ जुड़े रहिए, बने रहिए। अब मिलेंगे हम साढ़े छह बजे टेस्ट में और अपनी पढ़ाई जारी रखें। Take care, love you all, have a nice day. और रात को आठ बजे मॉक टेस्ट में भी।